हेलो फ्रैंक आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है तो आज हम बनाएंगे इसके डोर्मेट बहुत आशान तरीकी से कलियों वाला तो उसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले फंदी डालेंगे यह मैं उन से बना रही हूँ अगर आपके पास साड़ी हो या टुपट्टे हो तो उससे भी बना सकते हैं वाट मैं उन से बना एक जैसा बनता है चाहिए उन से बनाओ चाहिए साड़ी से बनाओ देखिए इसी तरीके से हम पंदे जा लेंगे और एक, दो, तीन, चार, पांच, चैस, साथ, आठ, नौ और यह दस दस तुने बीस बीस फंदे हो गए अब यहां से क्या करेंगे यहां से हम एक साधा रू लगाएंगे इसमें कोई फंदे गठाएंगे नहीं, कोई बढ़ाएंगे नहीं, कोई कलर चैन्ज नहीं करेंगे इस तरीके से बहुत ही आशानी से कलर चैन्ज हो जाता है देखिए यह मैं सभी को बना लिया अब क्या करेंगे ध्यान से देखना एक रो मैने लगा ली है अब हम दूसरी रो लगा रहे हैं जो बनाना नहीं जानते होंगे डूर मैट उसी को यानि इस तरीके से आप बनाएंगे मेरी वीडियो देखेंगे और पूरी और इसे बनाएंगे तो आप बहुत आशानी से इसे बनाना सीख जाएंगे बहुत आशानी से बना लेते हैं और इसमें कुछ भी नहीं है, सिरिफ इधर की साइट से हम क्या करेंगे एक फंदा छोड़ देंगे मैं एक एक फंदा छोड़ रही हूँ, आप चाहे तो दो दो फंदे भी छोड़ लें, फिर इधर से बनाएंगे चलो दो दो फंदे छोड़ देते हैं, क्योंकि साधा सिंपल जो भी बनाना नहीं जानता होगा वो भी इसे सीख लेगा, और बहुत आशान इसे मैंने ये दो फंदे छोड़ दिये, आपको दीख रहे हैं दो फंदे छोड़ दिये यहां से, अब यहां से तीसरे फंदे से हम बनाना इस्टाइट करेंगे देखिए, जैसा हम सीरी तरफ से बनाते हैं, वैसा ही उल्टी तरफ से बनाते हैं इस वाले फंदे को लास्ट वाले फंदे को हम सीधा लेंगे अब यहां से देखिए, यह मैंने दो लगा ली इधर की साथ से तो अब क्या करेंगे दियान से देखना अब यहाँ से कलर चेंद अभी नहीं करेंगे इसे हम उतारेंगे फिर उसके बाद मैं कलर चेंद करूँगी मैं आपको दिखाती हूँ देखिए एक बार मैं फिर से बोल रही हूँ अगर आपने कोई डोर मेट नहीं बनाया है तो आप मेरे पूरी वीडियो देखें और इसे चुटकियों में बनाना सीक है बहुत आशानी से बन जाता है अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें देखें फिर से मैंने दो छोड़ दिये अब यहां से अपना कलर चैन्ज करेंगे इस तरीके से यहां से कलर चैन्ज करते हुए जाएंगे और धागे को साथ ही साथ में इसे लपिर देंगे मैंने चार रू लगा कर धागे को बनल दिया है इधर के साथ से चाहे कैसा भी कलर लगाएं कौन सा भी कलर से बनाएं इसे हम सीधा ही लेंगे इस तरीके से देखें मैंने सीधा लिया अब यहां से क्या करेंगे इसे उतारेंगे उतार लिया फिर से बनाना शुरू करेंगे तो दो रो हम ब्लैक कलर की बनाएंगे दो रो हम इस औरंज कलर की बनाएंगे इसी तरीके से अपनी कलर चेंज करते हुए साधा सिंपल बनाएंगे वुल्कुल साधा सा और इसमें कुछ नहीं है यहां से क्या गरेंगे देखो यह दो ब्लेक कलर के फंदे छोड़ देंगे और फिर से इसे हम बनाना शुरू करेंगे थोड़ा सा बना कर मैं आपको दिखाती हूं सेम इसी तरीके से बनाना तो देखिए आप यानि औरंज कलर से बनाएंगे इस फंदे को हम सीधा ही लेंगे देखो इस तरीके से कुछ हमारी कली बनके तैयार होगे अभी थोड़ी सी बाकी है पहला फंदा उतारेंगे फिर से बनाएंगे यानि यह दो फंदे छोड़ देंगे और फिर से बनाएंगे अब इस बाले फंदे को भी बना लेंगे पहला फंदा उतारेंगे और इन्हें हम यहां से इस तरीके से बना हैं देखिए सूधिक रुवा उते हैं इस तरीके से पंदा लेंगे इन्हें देखाओ अब क्या करेंगे द्यान से देखना इस वाले पंदे को उतारेंगे इस से बनाएंगे करेंगे फिर से इसे उपर रखेंगे से पीछे की तरफ निकालेंगे अब हम क्या करेंगे इसे उपर रखेंगे इसे निकाल देंगे अब इसे उपर रखेंगे पीछे की तरफ से इसे निकाल देंगे अब क्या करेंगे इसे आगे लेंगे इसे पीछे की तरफ कर देंगे अब जैसे हमने ये वाली औरंज कली यानि औरंज कलर की ये वाले फंदे बनाए हैं वैसे ही बनाएंगे मैं एक कली मेरी बन गई है मैं आपको दिखाती हूँ देखिए एक कली बनके तयार हो गई है आपको दिख रही होगी बहुत ही आशानी से बन जाती है ये कली देखो अब क्या करेंगे द्यान से देखना इन फंदों को भी हम यानि आप सिर्फ हम ओरंज कलर से बनाएंगे चार रो क्योंकि हमारी दूसरी कली बनाना स्टार्ट हो गई है सभी को ओरंज कलर फंदे करेंगे कि जो भी नहीं जानता होगा बनाना अगर आप मेरे पूरी वीडियो देखेंगे तो इसे बहुत ही आशानी से बना लेंगे कि अधिक पूंग लास्ट वाले को सीधा ही लेंगे देखिए मेरी ये दूसरी कली भी बनना स्टार्ट हो गई है जैसे हमने ये वाली कली बनाई थी पहले ये वाले पंदे बनाई थे वैसे ही बनाएंगे फिर ब्लेक कलर लगाएंगे फिर औरंज कलर लगाएंगे फिर ब्लेक कलर लगाएंगे फिर औरंज लगाएंगे इसी तरीके से हमारी एक कली बन गई है, वैसे ही दो चार कली बना कर मैं आपको दिखाती हूँ, सैम इसी तरीके से, तो देखिए मैंने दूसरी कली बनाना इस्टाय कर दिया, आपको दिख रहा होगा, तो ऐसे ही इसी तरीके से सैम हमें अपनी दो चार कली बना कर मैं आपको विए का साथ नब तकरी, बाइ-बाइ!